राजस्थान में नगर निगम चुनाव जीतकर भले ही ashok gehlot ने दिखा दिया कि पार्टी कितनी मजबूत है, लेकिन अंदर खाने जो कलह छिड़ी है, जो पायलट के कलक तेवर से सियासी सत्ता पर आती नजर आ रही है। जी हां, एक बार फिर पायलट ने गहलोत के सामने परेशानी खड़ी कर दी है। उन्होंने अपने समर्थकों को लेकर ऐसा बयान दिया है जो कि कांग्रेस की बेचैनी बढ़ा सकता है। साथ ही सचिन पायलट और ashok gehlot के बीच दूरियां भी लाएगा। rajasthan congress में सचिन पायलट ने वापसी तो कर ली, लेकिन अभी तक उनकी भूमिका फाइनल नहीं हो पाई है। पार्टी ने साफ नहीं किया है कि पायलट की सियासी उड़ान की मंजिल क्या है। ना ही उन्हें कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष का पद दिया गया है और ना ही उपमुख्यमंत्री पद की कमान सौंपी है। इसे लेकर सचिन के मन में असंतोष पनप रहा है। हालांकि वे खुलकर बोल नहीं पा रहे हैं, लेकिन इशारे नाराजगी को साफ जाहिर कर रहे हैं। आज भी उन्होंने कार्यकर्ताओं के बहाने आज भी गहलोत सरकार को आंखें दिखाई है। पायलट ने बड़ा बयान देते हुए कहा कि वो हर कीमत पर अपने कार्यकर्ताओं और लोगों के साथ में रहेंगे। कार्यकर्ता जो भी मांग करते हैं उसे ध्यान से समझकर आला कमान तक बात पहुंचाई जाएगी। उतना ही नहीं, उन्होंने यहां तक कह दिया कि मैं अपने समर्थकों के आत्मसम्मान को ठेस नहीं पहुंचाऊंगा। कांग्रेस की अंदरूनी सियासत को देखते हुए पायलट के इस बयान को लेकर कई कयास लगाए जा रहे हैं। समझा जा रहा है कि कांग्रेस में उन्हें कोई पद मिलने से वो बेहद नाराज नजर आ रहे हैं। इससे पहले भी वो अपनी नाराजगी जाहिर कर चुके हैं। कुछ मीडिया सूत्रों के हवाले से यह भी बड़ी खबर आ रही है कि सचिन पायलट को rajasthan congress में जल्द ही मुख्यमंत्री की कमान सौंपी जा सकती है और इसको लेकर कांग्रेस आला कमान जल्द ही बड़ा फैसला ले सकता है। अब देखने वाली बात यह होगी कि सचिन पायलट को rajasthan congress में कौन सी कमान सौंपी जाएगी। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।